गुड मॉर्निंग सभी को, मैं Neeraj Sharma आपके साथ जुड़ गया हूँ। अगेन IBT फैमिली में आपका स्वागत है। एंड ट्वेंटी सेवन से लेकर सेकंड Jan तक के, twenty seven December to second Jan तक के जो भी न्यूज़ हैं वो हम आज पढ़ेंगे, थोड़ा सा उनको समझेंगे एंड स्टार्ट करते हैं सेशन को आज का। तो समझते हैं फर्स्ट न्यूज़ में क्या है आपके सामने। Karnataka assembly passed anti conversion bill amid upon uproar. कहा कि कर्नाटक जो आपका विधानसभा है उन्होंने एक विधेयक पास किया है, एक बिल पास किया है जिसमें कि धर्मांतरण की बात हुई है कि जो एक धर्म का जो व्यक्ति है दूसरे धर्म में आपका जा सकता है कि नहीं जा सकता, उससे जुड़े कुछ प्रावधान यहाँ पे बनाए गए हैं। तो समझते हैं कौन से प्रावधान यहाँ पे बनाए गए हैं, कौन सी बातें यहाँ पे की गई हैं। On December 23, 2021, Karnataka Protection of Right to Freedom of Religion Bill 2021 was passed in the Assembly. The bill is popularly known as Anti-Conversion Bill. कहा कि इस बिल को क्या नाम दिया है, एंटी कन्वर्जन बिल इसका नाम दिया गया है। तो आपको ध्यान रखना कि बिल का नाम क्या है और जो कंप्लीट नाम है Karnataka protection of right to freedom of religion bill 2021, ये कंप्लीट नाम है आपका। तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी विधेयक पास होते हैं, जो भी नए एक्ट्स बनते हैं, जो भी नए कानून बनते हैं, उन सबको हमें ध्यान में रखना है। एग्जाम में वो पॉलिटी का हिस्सा बनते हैं एंड एग्जाम में आपको दिखाई देते हैं। तो समझते हैं कुछ और पॉइंट दिए हैं यहाँ पे। The bill is being opposed tagging it as anti people, inhuman, unconstitutional, anti pure, anti poor and draconian. इसको नाम दिए गए हैं, बहुत सारे इसको नाम दिए हैं। कहा असंवैधानिक कहा है, ह्यूमन इंसानियत नहीं है वो, एंड साथ में गरीबों के खिलाफ है ये बिल, एंड साथ में आपका जो अमानुष है, ये सब बातें उसके बिल के लिए कही गई हैं अपोजिशन पार्टी ने। The bill was passed by voice vote, लेकिन विधेयक जो है पास हो गया है, का, काफ़ी अच्छे बहुमत के साथ वो पास हो गया है। According to law and Parliamentary Affairs Minister J.C. Madhuswamy, initiation of the bill was started by the Law Commission of Karnataka under the advice of Congress government in 2016. Draft bill was prepared under the aegis of a Social Welfare Draft Department by the Law Commission. कहा कि देखो जो आपका जो विधेयक है इसमें कहा गया कि यदि कोई इंसान ऐसा है कि जो कि ज़बरदस्ती किसी को एक धर्म से दूसरे धर्म में कन्वर्ट करता है या उसको पैसे देके उसको कन्वर्ट करना चाहता है, एक धर्म से दूसरे धर्म में लेके आना चाहता है, तो उसको पनिशमेंट हो सकता है, उसको सजा हो सकती है। तो वो यहाँ पे इस विधेयक में प्रावधान किए गए हैं ताकि ज़बरदस्ती किसी को धर्म के एक धर्म से दूसरे धर्म में ना चेंज किया जाए। काफ़ी टाइम से कर्नाटक में ऐसी न्यूज़ थी कि वहाँ पे काफ़ी धर्मांतरण हो रहा है, काफ़ी जो धर्म की जो जनता है वो कन्वर्ट किया जा रहा है उनको। तो ये उस चीज़, उस मुद्दे से जो जो चीज़ें हैं, जो मुद्दा है, उसको ख़त्म करने का यहाँ पे कोशिश किया गया है।
उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Centre sets a panel to look into withdrawal of AFSPA in Nagaland. कहा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने अफ्सपा जो आपका ये एक्ट होता है, ये जो आपका एक प्रावधान होता है, इसको नागालैंड से हटाने की बात की है। अफ्सपा जो अफ्सपा है इसको समझते थोड़ा सा क्या है यहाँ पे नहीं दिया है, इसको थोड़ा सा मैं आपकी स्क्रीन पर लिख देता हूँ, तो इसको आप समझ सकते हैं कि armed force special power act. तो कहा जो आपकी सेनाएँ होती हैं उनके पास कुछ खास शक्तियां आ जाती हैं, तो ये वो आपका एक्ट है जिसमें कि सेना के पास कुछ खास शक्तियां आती हैं, प्रावधान आ जाते हैं, जिससे कि वो कुछ यदि वहाँ पर उस राज्य में उस क्षेत्र में कुछ ऐसे असामाजिक तत्व हो रहे हैं तो सेना को कुछ खास शक्तियाँ दी जाती हैं। उससे जुड़ी कुछ यहाँ पे यहाँ पे तो उसको जो सेंट्रल गवर्नमेंट है नागालैंड से अफ्सपा को हटाने की बात कर रही है, क्योंकि अभी नागालैंड में सब कुछ ठीक है, तो ये जो आपकी जो एक्ट है, जो प्रावधान है, इसको हटा दिया जाए ऐसा सोच रही है एंड ऐसा पैनल सेंट्रल गवर्नमेंट सेट कर रही है। The centre has instituted a high level committee to examine the possibilities of withdrawing the AFSPA in Nagaland. कहा कि सेंट्रल जो गवर्नमेंट है वो कमेटी का गठन कर रही है एंड चीज़ें बना रही है ताकि वहाँ से अफ्सपा जो आपका एक्ट है उसको प्रावधान जो है इसके हैं वो नागालैंड से ख़त्म किए जाएं। Registrar General and Census Commissioner of India Vivek Joshi will head the five-member committee and Additional Secretary in the Home Ministry Piyush Goyal will be its member secretary. कौन कौन इस कमेटी के मेंबर होंगे? विवेक जोशी मेंबर होंगे, साथ में आपके विवेक जोशी हेड होंगे, साथ में मेंबर रहेंगे आपके पीयूष गोयल मेंबर रहेंगे, और भी पांच और भी पांच मेंबर टोटल इसमें रहेंगे। जिसके हेड ध्यान रखना है विवेक जोशी इसके हेड रहेंगे। तो हेड को थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है हमेशा कि जो भी कमेटी बनाई उसके अध्यक्ष कौन रखा बना के रखा गया, उनको बना के बिठाया गया, तो विवेक जोशी इस पैनल के हेड होंगे। The Chief Secretary and DGP of Nagaland and DGP of Assam Rifles will be the other members of the committee. दूसरे मेंबर्स कौन है वो भी यहाँ पे दे दिया है। डीजीपी है कहाँ के नागालैंड के एंड डीजीपी है कहाँ के आसाम के डीजीपी हैं, दोनों मेंबर रहेंगे इस कमेटी के। The committee will submit its report within 45 days. कहा कि जो कमेटी है 45 दिनों के अंदर आपका जो रिपोर्ट सौंप देगी सेंट्रल गवर्नमेंट को। आगे समझते हैं फटाफट से, आगे नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है। India to chair counter terrorism committee of UNSC in January 2022। UNSC क्या है देखो यहाँ पे, तो यूएनएससी आपका है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। नीचे आपको देखो दिया भी है सिक्योरिटी काउंसिल की यहाँ पे बात हुई है। यूएन का जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसका अभी आतंकवाद के मुद्दे पर आपका बैठक होगा 2022 जनवरी के महीने में, एंड उसमें जो हेड रहेगा वो आपकी इंडिया होगी, आपका इंडिया देश होगा। India will chair Counter Terrorism Committee of UNSC in January 22 after twenty, after 10 years. 10 सालों के बाद ऐसा होगा कि इंडिया आपका जो है, जो ये आतंकवादी, आतंकवाद संगठनों पर ये आपका जो बैठक होगी इसमें अध्यक्ष बनेगा। It was established by Security Council Resolution 1373 adopted unanimously on 28 September 2001 in the wake of the 9/11 terror attacks in the US. कहा कि देखो ये एक काउंसिल है जिसमें 1373 के आसपास ऐसे संगठनों के नाम हैं, ऐसी बातें हैं कि जो आतंकवादी समूह से जुड़े हैं या तो आतंकवादी समूह है या आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं, जिसका गठन किया गया था 28 सितंबर 2001 को जब 9/11 का अटैक हो गया था यूएस पर। Committee was tasked to implement a number of measures aimed at enhancing their legal and institutional ability to counter terrorist, terrorist activities at home and around the world. This includes taking steps to criminalize the financing of terrorism. कहा कि यहाँ पे यदि कोई देश है, कोई संस्थान है, कोई ऐसा समूह है जो कि आतंकवाद को फाइनेंस कर रहा है तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, ऐसा इसमें प्रावधान है, ऐसी इसमें बातें हैं। तो मीटिंग का हेड रहेगा इंडिया एंड आपका जनवरी 2022 में मीटिंग होगी। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज पर हम पढ़ते हैं largest export destination in financial year 2022। कहा कि जो बांग्लादेश है वो आपका 2022 में जो भी इंडिया ने एक्सपोर्ट किया है उसके हिसाब से आपका जो बांग्लादेश है चौथा नंबर आ गया है उसका देशों में कि जितना हमने सभी देशों में एक्सपोर्ट किया है तो आपका जो बांग्लादेश है वो आपका चौथे नंबर का देश बन गया है जहां पे हमने एक्सपोर्ट्स किए हैं। Bangladesh has become India's fourth largest export destination in financial year 2022, jumping 5 places in 2 years. कहा कि दो आपका जो 5 स्थान उसने ऊपर पहुंच गया है 2 सालों में, बहुत ज़्यादा हमने सामान को बांग्लादेश को एक्सपोर्ट किया है। According to data, during the first 7 months of financial year 2022, exports to Bangladesh grew 81% over the same period in the preceding year to 7.7 billion USD. कहा कि हमने 2022 में जो एक्सपोर्ट किया बांग्लादेश को कितना ज़्यादा बढ़ गया, वो 81% ज़्यादा हो गया, जो कि राष्ट्रीय रहा था उससे 81% ज़्यादा चीज़ों को एक्सपोर्ट किया है बांग्लादेश हमने। This make it India's fourth largest export market behind the US, UAE and China. कहा कि आपका जो 3 स्टार्टिंग के देश हैं जहां पे हमने सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया, यूएस किया है, यूएई किया है एंड चाइना किया, उसके बाद चौथा देश कौन है, बांग्लादेश बन गया है। Major items exported to Bangladesh: cotton, uh, cereals, electricity, fuels, vehicles, parts and machineries and mechanical appliances. क्या कौन कौन सी चीज़ें एक्सपोर्ट की हैं बांग्लादेश? कॉटन हमने जो कपास होता है वो किया है, साथ में कुछ आपके सीरियल्स होते हैं वो किए, इलेक्ट्रिसिटी आपने विद्युत जो होती है, कुछ ईंधन की चीज़ें हैं जो आपके व्हीकल्स हैं उनके कुछ हिस्से हैं वो सब मशीनरीज हैं, ये सब हमने कुछ बांग्लादेश को एक्सपोर्ट किया है सामान।
आते हैं फटाफट से नेक्स्ट न्यूज आपके सामने। NITI Aayog release fourth edition of state health index. NITI Aayog ने चौथा आपका संस्करण जारी किया है स्टेट हेल्थ इंडेक्स का, कि जो राज्य हैं, जो स्टेट्स हैं, उनका जो आपका स्वास्थ्य का सुविधाएं हैं वो किस किस हिसाब से हैं, कौन कौन से राज्य की बेहतर हैं, कौन से राज्यों की थोड़ा सा डाउन है। NITI Aayog has released fourth edition of the State Health Index for 2019-2020 that provides incremental performance in health outcomes and status. कहा कि जो अभी रिपोर्ट आई है 2019 से 20 का डाटा है जो कि इसमें दिया गया है, बनाया गया है। डेवलप किसने किया रिपोर्ट को? नीति आयोग ने, वर्ल्ड बैंक ने, साथ में ministry of health and family welfare, इन सभी ने आपका डाटा को बनाया है, रिपोर्ट को प्रेजेंट किया है। सबसे आपका जो टॉप लार्जेस्ट स्टेट रहा कौन सा रहा है? केरल एंड तमिलनाडु आपका काफ़ी अच्छा उन्होंने परफॉर्म किया है। थोड़ा सा नीचे आपका यूपी है एंड आपका जो सबसे नीचे हम कहें कि टॉप स्मॉलर स्टेट रहा है Mizoram. Lowest ranked smaller state Nagaland को दिया गया है। Top UT Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। आपका जो स्वास्थ्य की सुविधाएं हैं बहुत अच्छी आपकी इन दोनों यूटीज में मौजूद है। उसके साथ ही नेक्स्ट आपके सामने कुछ हमारा जो नया कोर्स एक स्टार्ट हुआ है आपका 5 जैन से लाइव आपका कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जहां पे आप पढ़ सकते हैं एंड टाइम रहेगा 4 to 6 and price रहेगा 4499। बहुत ही कम प्राइस में आपको बहुत ही अच्छा ऑनलाइन पढ़ने का मौका मिलेगा, जो कि आपका कोविड का टाइम चल रहा है, आप बैठे बैठे ऑनलाइन पढ़ सकते हैं, तो बहुत ही कम प्राइस में आपके सामने कोर्स रहेगा। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, India to become third largest economy in 2031 says CEBR। कहा कि जो CEBR ने ऐसा कहा है कि इंडिया जो है 2031 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएगी। Centre for economic and business research, CEBR का नाम क्या है? देखो कंप्लीट नाम आपके सामने दिया है कि कंप्लीट नाम क्या है, centre for economic and business research. तो इन्होंने ऐसा रिपोर्ट इश्यू किया है। क्या है रिपोर्ट में? Has predicted that India will become the third largest economy in 2031 in its annual world economic league table. कहा कि 2031 तक इंडिया की जीडीपी जो है, इंडिया जो दुनिया की सबसे आप कह सकते तीसरी बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा 2031 तक। CEBR also predicted that China will overtake the US in 2030. CEBR ने ऐसा भी कहा था कि चाइना जो है ओवरटेक कर लेगा यूएस को कब तक? 2030 तक। 2 years later than forecast year ago. एक साल पहले जो अनाउंसमेंट किया गया था उससे 2 साल बाद ये ऐसा क्या चाइना अचीव करेगा। India will also see an improvement in its ranking in the World Economic League table, rising from 7th place in 2021. कहा कि जो आपका इंडिया है वो आपका 7वां प्लेस से आपका जो स्थान आपका अभी चल रहा है वो 7th के आसपास से, कहा कि वहाँ से आपका जंप करके 2031 तक पहुँच जाएगा, कहाँ पे थर्ड इकोनॉमी बन जाएगा दुनिया की।
अभी क्या है, overall economy is estimated to have grown by 8.5% in 2021 with output in 2021। कहा कि जो लास्ट ईयर रहा काफ़ी समस्या रही, एक बीस में एंड इक्कीस में काफ़ी दिक्कतें समस्या रही, बट इक्कीस में भी जो फाइनल आएगा डाटा जीडीपी का 8.5% से हम मोटा मोटा ग्रो करेंगे, जीडीपी 8.5% आएगी 2021 की लास्ट ईयर की इंडिया की। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Hong Kong famous Tiananmen Square Pillar of Shame statue removed from university. कहा हांगकांग में एक स्टैचू था, उसका नाम था पिलर ऑफ शेम, तो उसको हटा दिया गया है, रातों रात उसको वहां से हटा दिया गया है, तो छिपा दिया गया है। तो वो कुछ बातें यहाँ पे दी हैं। Oldest University of Hong Kong launch an overnight operation on December 23, 2021 to dismantle a statue that commemorates a people killed in Beijing's Tiananmen Square in the latest blow to academic freedoms. कहा कि देखो कि स्टैचू था, मैं थोड़ा सा आपको समझा दूं बेसिक बातें कि जो आपका बीजिंग में एक अपोज हुआ था, एक आंदोलन हुआ था छोटा सा, तो उसके ऊपर यहाँ पे एक स्टैचू बनाकर लगाया हुआ था हांगकांग में, तो उसको यहाँ पे हटा दिया है गवर्नमेंट ने। तो उसकी यहाँ पे निंदा हो रही है कि वो क्या है कि जो स्क्वायर में जो वहाँ पे आंदोलन हुआ, वहाँ पे जो लोग थे उनको काफ़ी नुकसान पहुँचाया गया, तो उसका जुड़ा एक स्टैचू था। देखो एक पिक्चर आपके सामने यहाँ पे दी है स्टैचू की, तो ऐसा कुछ स्टैचू है जिसमें कि काफ़ी सारे जो पीपल हैं उनको वो समस्याएं सह रहे हैं, वो उनके ऊपर अत्याचार किए जा रहे हैं और जो उनके पुलिस पर्सन है वो उनको नुकसान पहुँचा रहे हैं, तो ये स्टैचू हटा दिया गया है। Pillar of Shame are a series of 8 meter high statue constructed by James Gallachiot. तो ये जो आपका स्टैचू कितना ऊंचा था, 8 मीटर ऊंचाई का था। साथ में किसने बनाया था, जेम्स गैलेशियोट नाम से पर्सन थे, उन्होंने बनाया था ऐसे जो स्टैचू है। It is constructed on the University of Hong Kong campus since 1997। कब से था स्टैचू? 1997 से था। कहाँ पे? हांगकांग यूनिवर्सिटी में था। In the same year former British colony Hong Kong was handed back to China. इसी साल में हांगकांग को चाइना को सौंप दिया गया था। किसने? ब्रिटिशों ने हांगकांग को चाइना को सौंप दिया 1997 में। The statue features 50 anguished faces and tortured bodies. These bodies have been piled on another one another. कहा कि जो स्टैचू है इसमें क्या था, 50 फेसेस, 50 आदमियों के चेहरे थे जो कि आपके एक टॉर्चर करती हुई बॉडीज के चेहरे थे। एंड इनको आपका ये स्टैचू को हटा दिया गया है अभी। एंड कहाँ पे स्टैचू था? हांगकांग में था। तो ये न्यूज़ था आपके सामने। नेक्स्ट न्यूज़ आपके सामने है, Japan introduce world's first dual mode vehicle. कहा जापान ने ऐसा एक व्हीकल बनाया है जो कि आपका दो आपकी चीज़ों पे चल सकता है, ट्रैक्स पर भी रन हो सकता है एंड सड़कों पर भी चल सकता है। Japan has introduced world's first dual mode vehicle that can run on roads and tracks. Roads पे भी चल सकता है, सड़कों पे भी दौड़ सकता है एंड जो आपकी ट्रेन की पटरियां होती हैं वहां पे भी ये व्हीकल दौड़ सकता है। कितना स्पीड से दौड़ सकता है देखिए आपके सामने दिया है।
कि आपका 60 किलोमीटर के पर आवर के हिसाब से स्पीड से दौड़ सकता है ट्रेन की पटरियों पर, एंड 100 किलोमीटर पर आवर की आपकी स्पीड से दौड़ सकता है सड़कों पर। तो स्पीड भी आपको यहाँ पे दी है। This feature of effectively changing into train like module easily on a rail track is the first of its kind. दुनिया में ये पहले टाइप का अपना यूनिक है जो कि सड़क पर भी चल सकता है एंड ट्रैक्स पर भी दौड़ सकता है। बहुत ही यूनिक फीचर है, पहली बार ऐसा दुनिया में किया गया है। It runs along part of coast of Shikoku Islands in southern Japan. कहाँ पे? जापान में इसको आपका ये आइलैंड है शिकोकू, वहाँ पे आपका इसको लॉन्च किया गया है। Connecting several small towns and offering passengers attractive sea side scenery. तो सी के आसपास की जो चीज़ें हैं उनको दिखाने के लिए जो आपके जो जनता होती है उससे जनता को इसमें बिठा के वहाँ पे सी के आसपास के जो भी नज़ारे हैं वो दिखाए जाएंगे। तो उसके लिए अभी इसको स्टार्ट किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Eishin Chihana takes charge as chairman of Yamaha Motors India group. कहा कि यामाहा मोटर इंडिया के जो आपके नए अध्यक्ष हैं कौन बने हैं? एस्चिन चिहाना को बना दिया गया है। यामा कहाँ की कंपनी है? तो आपकी यामा का जो हेडक्वार्टर है वो जापान में है। ये आपको ध्यान ध्यान रखना है कि हेडक्वार्टर कहाँ पे है, जापान में है। गुड मॉर्निंग सभी को। तो समझते हैं आगे क्या है। He has been associated with Yamaha Motor Company and its group companies across the globe since 1991। कहा कि यामा के साथ जुड़े हुए हैं ये आपके एशियन चिहाना, कब से? 1991 से जुड़े हुए हैं। He holds a strong expertise across different verticals like sales, marketing and business management with a major focus on motorcycle business operation in Europe, Northern America, African, Middle Eastern and Asian markets. कहा कि काफ़ी टाइम से कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं, काफ़ी वो सेल्स में, मार्केटिंग में, बिजनेस मैनेजमेंट में, इन सभी सेक्टर्स में वो कंपनी के साथ जुड़े रहे। एंड कहाँ कहाँ के ऑपरेशंस को देखा उन्होंने, नॉर्थ अमेरिका, अफ्रीका, साथ में आपके जो एशिया है उसके मार्केट्स को उन्होंने काफ़ी टाइम से देखा है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Atul Kumar Goyal appointed as MD and CEO of Punjab National Bank. Atul Kumar आपके बन गए हैं एमडी एंड सीईओ किस बैंक के? पंजाब नेशनल बैंक के नए सीईओ बन गए हैं। MD and CEO of UCO Bank Atul Kumar Goyal has been appointed as the MD and CEO of Punjab National Bank with effect from 1 Feb 2022। यहाँ पे टाइपिंग थोड़ा मिस्टेक है, एक फेब 2022 आएगा, 2021 छपा हुआ, टेक्निकल थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत, कोई बात नहीं। कि ये जो आपके अतुल कुमार हैं पहले किसके थे? यूको बैंक के एमडी सीईओ थे, अभी किसके बन जाएंगे? पीएनबी के बन जाएंगे। कब से इफेक्ट होगा ये? एक फेब 2022 से ये इफेक्ट में आएगा। He will serve as the officer on a special duty in PNB until January 31, 2022. जनवरी 31 तक वो क्या बनेंगे पीएनबी में? ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी, ये ऑफिसर का रैंक वो संभालेंगे। And PNB chief until December 31, 2024। PNB के हेड कब तक रहेंगे? 31 दिसंबर 2024 तक रहेंगे। And he succeeded Mallikarjun Rao. And किसकी जगह पर बैठेंगे वो? मल्लिकार्जुन राव जो आपके अभी पीएनबी के अध्यक्ष हैं उनकी जगह पर बैठेंगे।
In his place, Soma Shankar Prasad has been appointed as MD and CEO of UCO Bank. अब यूको बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सोमा शंकर प्रसाद आपके नए अध्यक्ष बन गए हैं यूको बैंक के। हेडक्वार्टर कहाँ पे है वो भी आपको दिया है। हेडक्वार्टर पीएनबी कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में हेड ऑफिस है पीएनबी का, ये आपको ध्यान में रखना है। उसी के साथ नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Vasudevan PN reappointed as MD and CEO of Equitas Small Finance Bank. कहा कि जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसके नए एमडी सीईओ कौन बने हैं? वासुदेवन पीएन आपके बन गए हैं। Vasudevan Patangi Narasimhan has been appointed as the managing director and chief executive officer of Equitas Small Finance Bank Limited. कहा कि जो वासुदेव नरसिम्हन है वो आपके नए आपके सीईओ बन गए हैं, जो कि स्मॉल फाइनेंस बैंक है इक्विटास नाम का इसके। इसका देखो हेडक्वार्टर कहाँ पे है? चेन्नई तमिलनाडु में है इस बैंक का हेडक्वार्टर। जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आपका चेन्नई तमिलनाडु में है। एंड इनका जो टेन्योर रहेगा वो कब से कब तक रहेगा? 2022 से लेकर 2025 तक रहेगा। एंड ये इक्विटास जो आपका फाइनेंस बैंक है वो क्या है? माइक्रो फाइनेंस लेंडर है। 2016 में इसकी स्थापना हुई है। माइक्रो फाइनेंस क्या होता है कि जो छोटा सा आपको कुछ एक लिमिटेड अमाउंट में इनको अनुमति होती है कि आप इतना ही लोन आपको मार्केट में देंगे। जैसे आपको कुछ एक लाख तक का परमिशन होता है कि वन लाख या फाइव लाख तक का परमिशन रहेगा। बहुत बड़ी अमाउंट लोन की, मानो कि फिफ्टी लाख या वन करोड़, ऐसा बहुत बड़ा अमाउंट ये आपको फाइनेंस में नहीं देंगे। तो ये आपका माइक्रो फाइनेंसिंग होता है। छोटे छोटे जैसे एन जी ओज होते हैं, छोटी आपकी महिलाएं होती हैं, उनको कुछ पैसा दिया जाए ताकि वो आगे बढ़ सके। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, RBI extended card tokenization rule by another six months. RBI ने जो कार्ड टोकनाइजेशन का ये जो नियम है इसका जो आपका टाइमलाइन था उसको बढ़ा दिया है, छह महीने और बढ़ा दिया है। समझते हैं क्या है इसमें। Reserve Bank of India RBI recently extended the deadline for comply, comply, compiling with the card information storage rules by another six months. कहा कि जो नियम थे, जो कार्ड टोकनाइजेशन का ये नियम लेके आई थी आरबीआई, इसकी जो आपकी ये डेडलाइन है उसको अभी छः महीने और बढ़ा दिया गया है। Deadline was extended because merchants and payments companies expressed their inability to comply with the December 31 deadline. कहा कि जो संस्थाएं हैं, जो कंपनियां हैं, वो अभी तैयार नहीं हैं, इससे कहा कि हम अभी तैयार नहीं हैं और जो टाइम है उसको बढ़ा दिया जाए। RBI took this decision as industry bodies had requested the central bank to extend the deadline from 31st December, highlighting multiple challenges in implementing new guidelines. कहा कि आरबीआई ने जो आपका है इसको बढ़ा के कितना कर दिया है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर कर दिया है इसको बढ़ा के आपका गाइडलाइंस को। अब थोड़ा मैं आपको आम भाषा में समझा दूं क्या है ये। देखो अभी जो आपके जो टोकन का नियम है कि ये जो आप पेमेंट करते हैं, जैसे पेटीएम पे जाके या फ़ोन पे पे जाके पे आप पेमेंट्स करते हैं, तो वहाँ पे आपको कार्ड की डिटेल, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, उसकी डिटेल आपको देनी पड़ती है। लेकिन अभी आगे क्या होगा, आने वाले समय में क्या होगा कि एक टोकन नंबर आपको बैंक देगा, उस टोकन के माध्यम से आप पेमेंट सीधा सीधा कर पाएंगे। थर्ड पार्टी जो है उनके पास बहुत ज़्यादा डाटाबेस आपका नहीं होगा। आपके क्रेडिट कार्ड का, आपके डेबिट कार्ड का, जो आपके एटीएम्स हैं उनका बहुत ज़्यादा डाटाबेस उनके पास, कंपनी के पास नहीं होगा। एक सिंगल टोकन के माध्यम से आप पेमेंट आसानी से कर पाएंगे। वही आरबीआई आगे जो समय है उसमें लेके आएगी, उसी की बातें यहाँ पे हो रही हैं। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, PNB enters into co lending arrangement with lending card. तो पीएनबी ने अभी टाइप किया है कौन सी कंपनी के साथ, लेंडिंग कार्ड नाम से जो कंपनी है उसके साथ टाइप किया है। जैसे आपको पता है कि जो चीज़ें हैं वो बेहतर हो सकती हैं जब हम एक दूसरे के साथ सहायता से कुछ हाथ मिला के कुछ आगे चीज़ों को बनाएं तो चीज़ें बेहतर ज़्यादा अच्छे से हो सकती हैं। PNB has entered into a co-lending arrangement with Lending Card Finance Limited. तो पीएनबी ने इस कंपनी के साथ समझौता किया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस को बढ़ाया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा आपका जो आम आदमी तक पहुंच बनाई जा सके। This partnership is part of its effort to improve the flow of credit to the unserved and undeserved sector of economy. जहां तक अभी पीएनबी की पहुंच नहीं है, कुछ ऐसी जगह हैं जहां पे वो नहीं पहुंच पा रहे, तो वहां तक पहुंचाया जाएगा चीज़ों को। This arrangement will focus on digital underwriting and cash flow based lending. Underwriting means किसी के बिहाफ पे जिम्मेदारी लेना। तो यहाँ पे आपका क्या है कि जो आपकी चीज़ें हैं वो बेहतर की जाएंगी, किसी के पास गारंटी नहीं है, एसेट्स नहीं है, तब भी उसको लेंडिंग कुछ हद तक दी जाएगी। The ultimate beneficiary would be MSME borrowers who will get the funds at an affordable rate with greater outreach, considering the lower cost of funds from banks and greater reach of the NBFC. NBFC क्या है यहाँ पे देखो, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी, ध्यान रखना है। एनबीएफसी क्या है, non banking finance company. And MSME क्या है, micro small medium enterprises. Micro small medium enterprises, छोटे छोटे उद्योग आप कह सकते हैं हिंदी भाषा में एमएसएमई को। एनबीएफसी क्या है, एनबीएफसी आप कह सकते हैं जैसे बैंक होता है वैसे ही आपका छोटे छोटे संस्थान होते हैं जो कि फाइनेंसिंग करते हैं आपको। तो ऐसे बहुत सारे एनबीएफसी आपके इंडिया में मौजूद हैं। तो पीएनबी ने टाइप किया किसके साथ, लेंडिंग कार्ड के साथ अभी। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Egypt added as the fourth member of BRICS new development bank. कहा कि इजिप्ट आपका ब्रिक्स जो समूह है इसमें आपका जो ब्रिक्स एनडीबी बैंक है इसका नया मेंबर बन गया है, चौथा नया मेंबर बन गया है। इससे पहले कौन से मेंबर बने हैं, देखो अभी बांग्लादेश को बनाया है, यूएई को बनाया है, उरुग्वे को बनाया है। ये आपका कुछ टाइम पहले सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी में आपके मेंबर बने थे। एंड ब्रिक्स के बारे में मैं थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको दे दूं तो ब्रिक्स आपका क्या है, ब्राजील है, रशिया है, इंडिया है, चाइना है, साउथ अफ्रीका है, ये पांचों देश आपके क्या है ब्रिक्स के मेंबर हैं, परमानेंट मेंबर हैं। एंड ब्रिक्स का जो एक बैंक है उसको कहते हैं new development bank, BRICS bank आप कह सकते हो उसको, या न्यू डेवलपमेंट बैंक भी उसको कहा जाता है। और ब्रिक्स क्या है, जो आपका दुनिया है, देश है, ये सभी देशों को फंडिंग किया जाए, पैसा दिया जाए, ये न्यू डेवलपमेंट बैंक की जिम्मेदारी है यहाँ पे।
उसके बाद नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, RBI extended restriction on PMC bank for 3 months till March 2022। Reserve Bank of India has extended restriction on Punjab and Maharashtra Cooperative Bank for another 3 months till the end of March 2022। The move has been taken as further action on the draft scheme for the takeover of the crisis hit bank by Delhi-based Unity Small Finance Bank is in process. RBI had suppressed the board of PMC Bank in September 2019 and placed it under regulatory restrictions, including a cap on withdrawals by its customers. कहा देखो अभी आरबीआई ने पीएमसी बैंक पर 3 महीने की पाबंदी लगा दी है, जो पाबंदी है 3 महीने उसको एक्सटेंड कर दिया है मार्च 2022 तक। पीएमसी का नाम क्या है देखो, Punjab and Maharashtra cooperative bank. तो मैं थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं। कहा कि पीएमसी जो बैंक है इसने कुछ क्या किया था कि एक एचडीआईएल नाम से कंपनी है उसको लोन दिया था एंड 2500 करोड़ की अमाउंट का वो पैसा था, लोन था, लेकिन वो कंपनी वापस नहीं दे पाई और जो है जो पीएमसी बैंक है उसने उसको एनपीए में नहीं डाला। एनपीए क्या होता है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। जिससे क्या हुआ, आरबीआई ने जांच किया तो उसको पता पड़ा कि एनपीएस को नहीं दिखाया है, तो उस बैंक पर, पीएमसी बैंक पर आरबीआई ने पाबंदियां लगा दी कि आप भाई ज़्यादा पैसा आप लोन के रूप में आगे नहीं देंगे एंड इससे क्या दिक्कत हो सकता है, बैंक बंद हो सकता है, तो कुछ पाबंदियां उन्होंने लगा दी। 2019 सितंबर की बात है, ये जो एचडीआईएल का जो केस था वो सितंबर 2019 के आसपास की बात है। तो आरबीआई ने अभी जो पाबंदियां हैं पीएमसी बैंक पर वो 3 महीने एक्सटेंड कर दी हैं, कब तक? मार्च 2022 तक। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, INS Khukri decommissioned after 32 years of service to nation. कहा कि आईएनएस जो खुकड़ी है वो आपका डीकमीशन, उसको हटा दिया गया है, 32 साल की सेवा उसने देश को दी है। एंड आईएनएस आपका समझते क्या है point, India's first indigenously built missile corvettes INS Khukri was decommissioned after 32 years of service at Visakhapatnam on December 24, 2021। 24 दिसंबर 2021 को ये सेरेमनी किया गया कि 32 साल की ये जो आपकी जो सबमरीन थी इसने सेवाएं दी देश को, उसको हटा दिया 24 दिसंबर 2021 को। During the decommissioning ceremony, the national flag and the decommissioning pennant and naval ensign were lowered at sunset. तो जो स्पेस के टैग थे, जो इंडिया का टैग था, जो झंडा था, वो हटा दिया गया, उतार दिया गया आपका जब सनसेट हुआ तो। INS Khukri was built by the Mazagon Dock Ship Builders on August 23, 1989. कब इसको बनाया गया? 23 अगस्त 1989। किस कंपनी ने बनाया? मैजागॉन डॉक शिप बिल्डर्स कंपनी ने इसको बनाया है, बनाया था। It had the distinction of being part of Western as well as Eastern Fleet. किस किस की ये आपके साथ जुड़ी रही? तो पश्चिमी जो आपका हिस्सा है एंड जो पूर्वी हिस्सा है, जो उन सेनाओं के जो आपका नेवी है उसके हिस्से के साथ जुड़ी रही है। In her service to Indian Navy, the ship was commanded by 28 commanding officers. इस जो समय में कितने ऑफिसर्स ने इस पे इसको कमांड किया? 28 ऑफिसर्स ने इसको कमांड किया। It traversed a distance of more than six lakh forty-four thousand eight Seven nautical miles. कितना डिस्टेंस तय किया? छह लाख चौवालीस हजार आठ सौ सत्तानवे नॉटिकल माइल्स का सफर इसने इस समय में तय किया, जो कितना है तीस गुना है जितना कि मून एंड अर्थ के बीच की डिस्टेंस का तीस गुना है। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने, NASA launch world's largest telescope named James Webb Space. ये न्यूज आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट आप मार्क कर लेना, जो भी एग्जाम देंगे आपको वहां पे दिखाई देगा कि आपका जो नासा ने एक बड़ा टेलीस्कोप बना दिया है, उसका नाम दे दिया है जेम्स वेब स्पेस। तो ये बहुत बड़ा न्यूज़ है, जो भी एग्जाम देंगे वहां पे आपको दिखाई देगा। NASA's 10 billion USD telescope James Webb Space Telescope designed to capture the first glimpse of the universe just shortly after the Big Bang is targeted uh, for blast off from the European Space Agency Kourou, French Guiana. तो कहा कि ये आपका जो पीछे की बिग बैंग के आसपास की जब हम कहते हैं दुनिया बनी है, कैसे बनी है, बिग बैंग उसको बड़े अच्छे समझाती है, तो उसके आसपास कैसे दुनिया बनी, कैसे चीज़ें बनी, उनको समझने में सहायक होगा। The revolutionary world's first of its kind space science observatory of the next decade will capture the earliest galaxies believed to have formed during the early universe formation. The new telescope will help scientists to probe the structures and origins of our universe and our place in it. कहा कि ये आपके जो इंसान का इतिहास है उसको समझने में सहायक होगा। The telescope is unequal in size and complexity. Its mirror measures 6.5 meter in diameter, three times of the size of the Hubble's mirror, and is made of 18 hexagonal sections. It is so large that it had to be folded to fit into rocket. कहा कि इसका जो लेंस है वो कितना बड़ा है, 21 फीट का आपका लेंस है, काफ़ी बड़ा आपका जो लेंस इसमें यूज़ किया गया है। एंड जो आपका इससे पहले जो आपका टेलीस्कोप था उसका नाम क्या था, हबल्स था, उसका नाम हबल्स टेलीस्कोप था, जिससे कि तीन गुना साइज में बड़ा है ये जेम्स वेब। इसमें 18 हेक्सागोनल सेक्शंस हैं एंड साथ में इसको मोड़ के एक रॉकेट में भी फिट किया जा सकता है, तो इसको काफ़ी अच्छा बेटर नासा ने डिजाइन किया है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ पे हम पहुंच गए हैं, PM Modi to lay foundation stone of four hydro power projects in Himachal Pradesh. PM Modi ji ने भी चार आपके जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं वो उनका उद्घाटन किया, कहाँ पे, हिमाचल प्रदेश में। हाइड्रो का मीन्स क्या होता है, पानी से जुड़ा, जैसे आप डैम्स बनाते हो, बांध बनाते हो, उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हो। समझते हैं क्या है इसमें। PM Modi will be visiting Mandi, Himachal Pradesh to inaugurate and lay the foundation stone of hydro power projects worth over 11,000 crore. कहा कितना पैसा इसमें लगा है प्रोजेक्ट बनाने में, ग्यारह हजार रुपए करोड़, ग्यारह हजार करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट आया है। He will lay the foundation stone of Renukaji Dam project which is laying pending for around 3 decades. तीन दशकों से जो आपका ये रेणुकाजी डैम प्रोजेक्ट है वो आपका पेंडिंग था, इसको अभी उन्होंने अनुमति दे दिया है गवर्नमेंट ने, पीएम मोदी जी ने।
Also he inaugurate the Savra Kuddu hydro power project. ये जो आपका दूसरा एक और हाइड्रो प्रोजेक्ट है, इसको भी मान्यता दी है, इसको भी परमिशन दिया है। The 111 megawatt project has been built at a cost of around 2080 crore. कहा कि आपका जो इसकी जो कॉस्ट आई है 2080 करोड़ रुपए की आई है, जिससे कि कितना आपका इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा, 111 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस यहाँ से होगी। दूसरे प्रोजेक्ट कौन से हैं, रोहड़ी स्टेज वन है एंड साथ में धौला सिद्ध हाइड्रो प्रोजेक्ट, ये भी आपके अभी यहाँ पे इनको परमिशन दिया गया है, इनको उद्घाटन किया गया है। इसके साथ ही बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज पर आपके सामने। DRDO handed over technology for extreme cold weather clothing system. DRDO ने आपका जो एक जो टेक्नोलॉजी बनाई है, जो कि हमारे जो सैनिक हैं लद्दाख में, आपके जो सियाचिन के आसपास में जो हमारे सैनिक हैं वो ठंड में रहते हैं, उनके लिए कपड़े चाहिए होते हैं, तो ऐसा टेक्निक डिज़ाइन किया जिससे कि अच्छे कपड़े ठंड के लिए उनको बनाए जा सकें। वो बना के टेक्नोलॉजी कुछ कंपनीज को डीआरडीओ ने सौंप दिया है। Defence Research and Development Organisation chairman G Satish Reddy has handed over technology for indigenous extreme cold weather clothing system to five Indian companies. तो ये टेक्नोलॉजी बना के कितनी कंपनीज को सौंप दी है, पाँच कंपनियों को सौंप दी। किसने, डीआरडीओ ने। डीआरडीओ का नाम क्या है, Defence Research and Development Organisation नाम है डीआरडीओ का। तो समझते हैं आगे क्या है। This clothing will be beneficial for the soldiers of the Indian Army who works in difficult terrains like glaciers. जैसा मैंने पीछे कहा सियाचिन ग्लेशियर है एंड और भी बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं। उत्तराखंड आप जाएंगे, हिमाचल की बात करेंगे, लद्दाख की बात करेंगे, बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं जहाँ पे हमारी सेना बहुत ही ठंड में वहाँ पे देश की सेवा करती है, तो उनके लिए कपड़े डिजाइन किए गए। Presently army imports extreme cold weather clothing and several special clothing and mountaineering equipments items for the troops deployed in high altitudes regions. अभी हम दूसरे देशों से ऐसे कपड़े मंगाते हैं ताकि हमारी जो सेना है वो आपका ठंड में से देश की सेवा कर सके और सिक्योरिटी कर सके देश की। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है। Japan and China agreed to launch military hotline by the end of 2022. Japan and China have agreed to establish military hotline by 2022 to put in place a system to defuse potential crisis over disputed islands and Taiwan Strait. It has been established to improve the effectiveness of the maritime and aerial communication mechanism system established in 2018 to avert unintended clashes. कहा कि देखो जापान और चाइना जो आपके दो, इन दोनों के बीच में जो भी डिस्प्यूट्स हैं जिन भी क्षेत्रों पे, तो उनको सॉर्ट आउट किया जाएगा, उनको समाधान किया जाएगा 2022 तक। They should strengthen high level exchanges and practical cooperation, uh, further expand the content of the sea and air liaisoning mechanism. कहा कि जो भी आपके दोनों देशों के साथ अच्छे संबंध बने रहें, जो भी डिस्प्यूटेड चीज़ें हैं, जो जो भी ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे डिस्प्यूट है, चाहे वो सी में है चाहे वो ज़मीन पर है, उनको समाधान किया जाएगा 2022 एंड तक।
उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Alia Bhatt conferred with PETA's India's 2021 person of the year. कहा कि आलिया भट्ट जो है पीटाज इंडिया की person of the year announce की गई है। पीटा क्या है? देखो पीटा एक संस्था है जिसका नाम है people of for ethical treatment of animals, तो ये पीटा का नाम है। एंड हेडक्वार्टर कहाँ पे है? यूएसए में है। ये भी आप यहाँ पे नोट कर लेना कि हेडक्वार्टर यहाँ पे यूएसए में है पीटा का। इन्होंने 2021 का जो अवार्ड है पर्सन ऑफ द ईयर किसको दिया? आलिया भट्ट को दिया। क्यों दिया है? क्योंकि आलिया भट्ट ने कुछ पीछे ऐसे काम किए हैं जो कि एनिमल फ्रेंडली हैं एंड कुछ ऐसे कदम उठाए हैं जो कि कुछ ऐसे कंपनीज का ऐड किया है जो कि एनिमल फ्रेंडली चीज़ें बनाती है, तो इस वजह से उनको दिया गया है। साथ में उनका एक किड्स वियर लाइन है एड ए मामा, ये भी उनका जो जिसके लिए वो ऐड करती हैं आलिया भट्ट। तो इस ये कैसा है? वीगन है, वीगन किड्स वियर आपका लाइन है जो कि बच्चों के जो आपके चीज़ें हैं बनाती है ये संस्था एड ए मामा। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, Himachal Pradesh create history win win Vijay Hazare trophy. कहा कि हिमाचल प्रदेश ने इतिहास बना दिया है, विजय हजारे जो ट्रॉफी है उसको जीत लिया है। एंड कौन सा गेम है? क्रिकेट गेम है आपका। Himachal Pradesh clinch their maiden Vijay Hazare trophy beating Tamil Nadu in the final in Jaipur. किसको डिफीट किया है? तमिलनाडु की जो टीम है उसको डिफीट किया है। एंड इससे पहले आपका जो है वो आपका तमिलनाडु काफ़ी बार जीत चुका है एंड उसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया। Himachal Pradesh skipper Rishi Dhawan won the toss and put Dinesh Karthik lead Tamil Nadu to bat. कहा कि हिमाचल प्रदेश के जो आपके ऋषि धवन हैं उन्होंने टॉस जीता एंड कहा तमिलनाडु से कहा कि आप बैटिंग कीजिए। Youngster Shubham Arora came out all guns blazing with his maiden list a century as Himachal downed five times champion Tamil Nadu. कहा कि जो एक काफ़ी बड़ा एक वहाँ पे नाम आए हैं सामने, शुभम अरोड़ा ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, काफ़ी अच्छा एक शतक लगा दिया है हिमाचल के लिए एंड तमिलनाडु को डिफीट कर दिया है। कहा Tamil Nadu have been the best domestic side in the country in white ball cricket since the 2019-2020। Tamil Nadu ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है पीछे सालों में आपका डोमेस्टिक क्रिकेट में। उसके साथ ही नेक्स्ट न्यूज आपके सामने है, international day of epidemic preparedness 2021 मनाया गया है 27 दिसंबर को। कहा कि देखो आपका जो पेंडेमिक हुआ, आपका जो ये सब हुआ, कोविड हुआ, उससे हमें क्या तैयार रहना चाहिए, उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना चाहिए कि कभी भी ऐसा कुछ होता है तो हमारा जो स्वास्थ्य का सिस्टम है वो बेहतर हो, हॉस्पिटल्स अच्छे हों, मेडिसिन अच्छी हों, वैक्सीन अच्छी हों। दुनिया में कौन कब मनाया गया है? डे 27 दिसंबर को मनाया गया है। United Nations and World Health Organization marked December 27 as the International Day for Epidemic Preparedness. Uh, battered by the COVID-19 pandemic, humans have learned about the epidemic preparedness the hard way. In a bid to prepare for future outbreaks and sensitive uh, people about epidemics on all levels. The day was first observed last December when the United Nations General Assembly has emphasized on the need to advocate the importance of the preparedness for prevention of and partnership against epidemics.
कहा कि देखो लास्ट ईयर इसको मनाया गया था, लास्ट ईयर से मनाना स्टार्ट किया है जब यूएन की साइड से पास हुआ था। As per WHO statement the need of the hour is to invest in the system that can help detect, prevent and respond to outbreaks that have the ability to disrupt health system, supply chains and livelihood of specially the poorest country. कहा कि देखो जो आपकी बीमारियां हैं उनको पहले से पहचाना जाए, साथ में उनकी जो क्या हो रोकथाम होनी चाहिए, वैक्सीन्स हमारे पास अच्छी होनी चाहिए, हॉस्पिटल्स अच्छे होने चाहिए, ताकि जो गरीब देश हैं वहाँ पे कोई समस्याएं ना हैं, वो और ज़्यादा नहीं तो नुकसान में जाएंगी और उन पे चीज़ें भारी पड़ती जाएंगी, वो और बोझ में दबते जाएंगे जो गरीब देश हैं। तो हमें तैयार रहना चाहिए ऐसी कोई यदि पेंडेमिक आती है तो। उसके बाद नेक्स्ट आपके सामने न्यूज़ है, street photographer Sabine Weiss passed away. एक फोटोग्राफर थी, उनका निधन हो गया है, सेबाइन वीस, इनका निधन हो गया है। तो कहाँ के थे ये आपके? Swiss and French photographer Sabine Weiss passed away at the age of 97, 97 years की इनकी एज थी जिनका अभी निधन हो गया है। And she was regarded as the last of French humanist photography school of post world war second. कहा कि जो दूसरा आपका विश्व युद्ध था उसके टाइम पे भी इन्होंने कुछ फोटोएं खींची थी, कुछ अच्छी तस्वीरें खींची थी। एंड uh, कैसी पिक्चर्स थी, देखो यहाँ पे दिया है कि भिखारियों की पिक्चर्स थी, बेगर्स की पिक्चर्स थी, साथ में आपके जो कुछ आपके जो छोटे बच्चे आपके सड़कों पे घूमते हैं उनकी पिक्चर्स थी। तो काफ़ी एक सोसाइटी के पर्पज से इन्होंने फोटोग्राफी किया था। तो उनका अभी निधन हो गया है, 97 उम्र की अवस्था में उनका निधन हो अभी हो गया। उसके साथ ही क्विज आपके सामने आ गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, dash assembly passes anti conversion bill amid upon approve. कहा कि कौन सी आपके जो विधानसभा है उन्होंने पास किया है विधेयक, तो कर्नाटक इसका आंसर है, सी इज द आंसर यहाँ पे दिया है कर्नाटक। नेक्स्ट है to chair counter terrorism committee of UNSC in January 2022। तो मैंने कहा था इंडिया आपका चेयर करेगा, इंडिया ऑप्शन ए दिया हुआ है यहाँ पे, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। थर्ड आपके सामने है dash become India's fourth largest export destination in financial year 2020। चौथा कौन सा देश बन गया है जहां पे हमने सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट किया है, तो बांग्लादेश बन गया है। बी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है आपके सामने। उसके सामने उसके बाद नेक्स्ट है NITI Aayog release dash edition of state health index. NITI Aayog ने कौन सा संस्करण जारी किया है राज्य स्वास्थ्य आपका जो इंडेक्स है उसका, तो चौथा संस्करण इशू किया है, फोर्थ आपका ए ऑप्शन दिया हुआ है। फाइव में कहा PM Modi to lay foundation stone of four hydro power projects in dash. कहा कि अभी चार आपके जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स है वो कहा मोदी जी ने उनका उद्घाटन किया, तो हिमाचल प्रदेश में पीछे हमने बात किया, ऑप्शन डी यहाँ पे आपके सामने दिया हुआ है। उसके साथ ही सिक्स पॉइंट आपके सामने है, dash enters into co lending arrangement with lending card. कौन सा बैंक ने समझौता किया लेंडिंग कार्ड के साथ? पीएनबी ने किया है, पीएनबी ऑप्शन आपके सामने डी दिया हुआ है।
उसके साथ ही सेवंथ में आ गए हैं conferred with PETA's India 2021 person of the year. तो अभी जैसे हमने कहा आलिया भट्ट को दिया है और सी ऑप्शन में आपकी दी हुई है मैम आपके सामने। एट आपके सामने कहा dash added as the fourth member of BRICS new development bank. कहा कि किसको अभी ब्रिक्स बैंक जो है एनडीबी जो है उसमें शामिल किया गया है। सी ऑप्शन इजिप्ट यहाँ पे दिया है, इजिप्ट को हमने अभी इजिप्ट को शामिल किया गया है, ब्रिक्स जो एनडीबी बैंक है उसका हिस्सा बनाया गया है। और नेक्स्ट ना नाइन क्वेश्चन आपके सामने है, international day of epidemic preparedness 2021 मनाया गया है। कौन से डेट को मनाया? 27 दिसंबर को मनाया। बी ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। तो आ गए हैं लास्ट क्वेश्चन आपका क्विज का आपके सामने है, RBI extends restriction on dash for 3 months till March 2022। मैंने आपको समझाई थी कहानी, आपको पूरी सुनाई थी कि पीएमसी जो बैंक है उस पर पाबंदी लगाई है, 3 महीने इस पाबंदी को बढ़ा दिया है। एंड पीएमसी बैंक ने क्या किया था, क्यों किया था, ये सब बातें मैंने आपको वहाँ पे न्यूज़ में समझाई हैं। तो यहाँ पे सेशन को हम वाइंड अप करते हैं। आज इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे। आज इतना ही। Thank you very much to all of you.